हलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग आपका स्वागत है हमारी सेनल पर दोस्तों अगर आप मोबाइल फोन चलाते होंगे यानि आपके पास एक मोबाइल फोन है तो आज मैं आपको आपके मोबाइल फोन चलाने का एक्सपिरियंस कुछ जादा ही बढ़ा दूंगा और आपको काफ में हैं अगर हम यूटूब में हैं वीडियो देख रहे हैं तो हमको वाट्साप में जाना है तो हम कट करेंगे उसके बाद में फिर वाट्साप सर्च करेंगे वाट्साप की दार है फिर जाके वाट्साप में जाएंगे ठीक है अब फिर अगर हमको इस्टाग्राम में जा अगर दोस्तों मैं इस साइट से स्लाइड करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहां पर कुछ अप्लिकेशन आ गई है रिसेंट अप्लिकेशन आ गई हैं आप कौन से अप्लिकेशन को यूज कर रहे थे कुछ टूल बॉक्स भी आ गए हैं आप यहां से ब्राइटनेस, इंट वीड़ी एकसेस कर पाएंगे ठीक है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हो जान लेते हैं कौन सी से टिंग है और इसकी से टिंग हम कैसे करेंगे लेकिन दोस्तों बीडियो शुरू करने इस पले हम आपसे एक छोट इसी रिक्वेशे करना चाहते हैं आपको एक को all पे कर देना all पे जरूर करना नहीं तो आप हमारी वीडियो को मिस कर देंगे और हाँ दोस्तों अगर आप गेम खेलने के सौकीन है तो आप हमारे सेकेंड चैनल प्रजापती गेमिंग को सब्सक्राइब कर सकती हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक request और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप एजली वहां से application को तो rooting कर सकती है है तो चलिए मैं को बता देता हूँ पहले तो अप देह चैनल यहिए कि application यह है तो चलिए सबसे पहले मैं ।क खु कि ताक ताक कि आपको एक सीरे से समझ में आ जाए तो आप देख सकते हैं कि मैं clear कर दिया अब मैं इस application को open करता हूँ जब आप इसे first time open करेंगे तो यह enable करने के लिए बोलेगा तो आपको यहाँ से permission दे देना है ठीक है अब यह on हो जा फिर आपको दुबारा open करना है जब आप दुबारा second time open करेंगे तो यह जो application कुछ इस तरह से बताएगी ठीक है आपको किस तरह से use करना है यह आपर सारा कुछ बताएगा तो आपको swap कर देना है ने तो आप यहाँ से skip कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप किस तरह से application को add कर सकते हैं आप सब कुछ बता रहा है तो हम इसको skip कर देते हैं ठीक है अब हम दुबारा application को open करते हैं अब आप देख सकते हैं कि application कुछ इस तरह से open हो जाएगी application में बहुत सारी setting है अगर आप floating tab को change करना चाहते हैं यनि custom करना चाहते हैं तो आप यहां से custom कर सकते हैं लेकिन अगर आप ज़्यादा advance करेंगे तो आपको पैसा देना पड़ जाएगा ठीक है आपको यहाँ पर theme मिल जाएगा setup मिल जाएगा आप सब कुछ अपने हिसाब से adjust कर लेना अब मैं आपको बता देता हूँ आप application को कैसे add करेंगे जैसे अगर मैं इस side swipe करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर toolbox आ चुका है अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई application नहीं है तो आपको plus पर click करना है और Instagram हुआ, Jio हुआ, Kindmaster हुआ और, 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 MX Player, Phone Pay, WhatsApp Business तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं कई सारी application को add कर लिया अब आपको यहाँ से ok करना जिसे आप ok करेंगे अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी की सारी application आ चुकी है ठीके अगर आप recent में जाएंगे तो जो आप recent पर application डालके रखेंगे वो application रहेगी लेकिन अगर आप favorite में जाएंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर आपकी favorite application मिल जाएगी अब दोस्तों आप easily apply phone को access कर पाएंगे जैसे अगर मुझे Instagram में जाना है तो मैं Instagram में चला गया अगर आपको तुरन स्वीच होना है WhatsApp में तो आपको swipe करना है उसके बाद में आप WhatsApp में switch हो सकते हैं अगर आपको किसी और application में जाना है तो बस आपको यहाँ से थोड़ा सा उपर करना है ठीक है corner से थोड़ा सा उपर करना है जैसे आप उपर करेंगे आपको यहाँ पर सारी application मिल जाएगी उसके बाद में आप easily switch हो सकती है तो दोस्तों काफी कमाल के application एक बाद try करना बहुत मजाएगा उमेद करता हूँ कि आपको यह छोटी सी वीडियो पसंद आजी होगी वीडियो पसंद आती तो please like करना, share करना, channel को subscribe करना मिलते हैं next video में, bye